हलो स्टूरेंट्स इस वीडियो में प्रोग्रेसिव वेब अप्लिकेशन के बाड़े में जानेंगे जेनरली प्रोग्रेसिव वेब अप्लिकेशन का मतलब है वेब टेकनोलोजीज के माध्यम से अप्लिकेशन को बनाना जैसे अगर आप HTML, CSS या जावा स्क्रिप्ट की माध्यम से किसी भी प्रकार का अप्लिकेशन बनाओगे चाहे वो Android प्लाटफॉर्म के लिए हो या Desktop प्लाटफॉर्म के लिए तो वो कहलाएगा Progressive Web Application Progressive Web Application की एक और खासियत होती है इस तरह के अप्लिकेशन्स यूजर के ब्राउजर में ही डेटा को स्टोर करते हैं यूजर के ब्राउजर में भी डेटाबेश होते हैं जरह उनके बाड़े में जान लेजिए जितने भी वेब अप्लिकेशन आप HTML, CSS और Java Script से बनाओगे अगर वो Progressive Web Application होंगे तिसका मतलब हुआ आप उनके content को स्टोर करने के लिए ब्राउजर का डेटाबेश इस्तमाल करोगे जेनरली ब्राउजर में दो डेटाबेश होता है पहला IndexedDB और दूसरा WebSQL अगर आपको IndexedDB में डेटा स्टोर करना है तो आपको Java Script और JSON का नॉलेज होना चाहिए अगर WebSQL में स्टोर करना है तो आपको SQL Language का नॉलेज होना चाहिए जरा Practical Achieve कर लिजे कि IndexedDB में कैसे डेटाबेश क्रियेट करके डेटा को स्टोर करते है ब्राउजर के अंदर से IndexedDB डेटाबेश को अक्सेस करने के लिए IndexedDB प्रॉपटी को अक्सेस करते है अगर IndexedDB के अंदर आपको डेटाबेश क्रियेट करनी है तो simply आप IndexedDB में Open Method को पास करोगे और अपने डेटाबेश का नाम डिफाइन कर दोगे जैसे मैंने डेटाबेश का नाम डिफाइन कर दिया वैप इंस्टियूट इसका मतलब हुआ ब्राउजर के अंदर जो IndexedDB नाम का डेटाबेश है उसमें इस नाम से डेटाबेश क्रियेट हो जाएगा अब ये कैसे एकजामिन करेंगे कि डेटाबेश क्रियेट हुआ या नहीं ये एकजामिन करने के लिए आप एक वैरियेबल बना लो और उसमें डेटाबेश क्रियेट करके रख दो IndexedDB में ओन सक्सेस इवेंट को पास करते हैं ताकि हम चेक कर सके कि डेटाबेश क्रियेट हुआ है या नहीं डेश्टिंग के लिए आप यहाँ पे पास करदो विंडो डोट अलोट के अंदर डेटाबेश क्रियेटड अगर डेटाबेश क्रियेट नहीं होगा तो उसकेस में एकजामिन करने के लिए आप db variable में on error event को pass करेंगे ये on error event तब execute करेगा जब किसी कारण से database create नहीं होगा simply आप यहाँ पे user को message दे सकते हो database not created जड़ा इसकी testing करते हैं मैंने browser में शरन किया ध्यान से देखिये message आगया database created जड़ा इसकी testing कीजिए inspect में जाकर application पे क्लिक कीजिए ये देखिये indexed db के अंदर web institute नाम का database create हो गया ये डिपेंड आप पे करता है जो application प्रोग्रेसिव वेब application होँगी उनका database आप उन ही के नाम से create करोगे और फिर उनसे related data को आप इसी database में restore करोगे वेब institute की online software engineering classes में आपको html5 की अंतरगत browser में जितनी भी चीज़े आप देख रहे हो जैसे की main face, service workers, clear storage, local storage, session storage, indexed db, web sql cookies, catch storage application, catch, background fetch, background synchronization इनकी proper training दी जाती है मैं recommend करूंगा अगर आप advanced development के field में जाना चाहते हो तो at least आप हमारे website पे वेजिट करो और कम से कम आप इस syllabus को observe कीजिए अगर syllabus powerful लगे तो आप हमें office आबर में call कर सकते हो या अपनी query को आप यहां से हमें send कर सकते हो वैब इंस्टिटूट के वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद